हेलो सुरेंट्स हाव अर यूट्यूब चनल पंकर फिजिज घुलाटी तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं ब्सक्राइब सॉलिट स्टेट एंड नैनो फिजिक्स उनिट वन का एक और इंप्रॉडर्ट टॉपिक जिसका नाम है क्रिश्टल कोसजने के लिए सब्सक्राइब यह से बढ़ना पड़ना पड़ा क्रिश्चिल लैटिस होता है इं highs और एयस घु अ Cup आप बहुत सारे points रॉआ कर सकते हैं तो students इस जो पूरा crystal lattice बनाया है जिसमें infinite area of points रॉआ किंग है space के अंदर तो students इस points को कर सकते हैं थू लाइंस लाइक दिस लाइक दिस और यूएं इस प्रइस अगर आप इन लाइंस को थ्री ड्याइशन में एक्स्टैंड करकर देखेंगे तो यह आपको planes की तरह नज़र आएंगे मेंस हम यह कह सकते हैं कि जो crystal lattice होता है वो different set of parallel planes से मिलके बना होता है, देकि सुन्स एक set आपको ये नज़रा रहा है, crystal planes का, एक set आपको ये नज़रा रहा है, एक set ये नज़रा रहा है, यहाँ पर आप बहुत सारे set बना सकते हैं, lattice planes के, जो की lattice point से पास होकर गुजरेंगे, सुन्स हम सब जानते हैं, एक crystal lattice जो होता है, वो anisotropic होता है, means उसकी जो physical properties होती है, like mechanical, electrical, optical, वो different directions में different होती है, means इस direction में कुछ होर होंगी, इस direction में कुछ होर होंगी, इस direction में कुछ होर होंगी, तो इतनी सारी directions के along इसकी properties को study करना मुश्किल रहता है, तो हम क्या करते हैं, of crystal lattice planes choose कर लेते हैं, एक lattice planes, एक lattice plane के along जो उसकी properties होंगी, और जो उसके parallel set of planes होंगी, उसके along भी students वो properties सेम रहेंगी, तो students इसलिए हमें crystal planes को study करना ज़रूरी होता है, अब बात यह आती है कि in crystal planes की orientation और direction को कैसे specify किया जाए, तो students इसके लिए Miller नाम के एक physicist ने एक method इंटर्ड किया था, जिसको हम बोलते है Miller indices, Miller indices basically three numbers का set होता है, जो crystal planes की orientation और direction के बारे में हमें जानकारी देता है, तो उन Miller indices को study करके, हम crystal lattice की different physical properties को study कर सकते हैं, तो students starting में अगर आगर आको paper में exam में ही question आएगा कि what are crystal planes and Miller indices, तो starting में आप क्या लिखके आएंगे, आए वो देख लेते ह एक बार, तो student आप study में क्या लिखके आएंगे, आएए वो देख लेखते है, crystal lattice may be regarded as the aggregate of different different set of parallel planes passing through lattice points such that each set of parallel plane has particular orientation and direction with reference to coordinate axis to the crystal plane definition crystal lattice may be regarded as the aggregate of different set of parallel planes passing through lattice points points इसका क्या मत्तब है, crystal lattice को हम यह मान सकते हैं कि वह बहुत सारे ऐसे parallel plane से मिलके बना होता है जो की different lattice points से पास हो रहे होते हैं और हर एक जो x-axis and y-axis इसके respect में x-axis और y-axis के बीच में इस set of parallel planes की अलग orientation है अलग direction है इस तरह से जितने भी parallel set of planes होंगे किसी भी crystal lattice के अंदर वो उनकी orientation और direction जो है वो different रहेंगी coordinate axis के reference में तो सुझेंट सम जो different set of parallel planes हैं उनको चूज करने के methods हैं वो बहुत सारे हो सकते हैं जिसे मेंना कुछ methods यहां draw करके दिखाए है crystal planes जो parallel होंगे दूसरे के उनको चूज करने के दो तिन कि वेन कि जुमेट्री कि इस एक्स्टेंडड़ को थी डिमेंशन जो लाइन आपको नजर आ रहे हैं यह इस ही है basically अगर आप इसको थी डिमेंशन के नजरिय से व्यू करते हैं तो तो सुदेंट्स अब प्रॉब्लम ही है दो प्रॉब्लम इस how to designate the orientation and direction of these parallel set of crystal आ तो सम्स्या ये थी एक के लिए विपरेंट कार इंठ ने शोथ कर लिए तो प्लस यह है कि आप इनको कैसे क्यों का का चैसी बताए जाए कि रिस्पेक्ट में इनकी क्या है क्या है तो मिलर ने इस समस्यं का रही किया मिलर अगा कि आ थो मैथर्ड कूं डेजिगनेट क्यी ए और भी कि और ए टेशन and direction of parallel set of planes with respect to coordinate axis by three numbers और आमको इंटीजर्स को पूरहरा है त्री इंटीजर्स को मिलर इंटीजिस तो इन पैनल सैट ऑफ क्रिस्टल प्लेंज के अगर आपने तो मिलर ने क्या किया एक मैथड दिया चार स्टेप का वह मैथड है जिससे हम वह तीन नंबर्स फाइंड करेंगे जिनको मिलर इंडीजिस बोलते हैं जो कि किसी भी पैरलल सैट प्रिस्टल प्लेंज की और इंटेशन बताएगा हमें और उसके डिरेक्शन भी बताएगा कि उसकी और इंटेशन क्या है विधिस स्टेप्टर कॉरिने एक्सेस तो शुर्ण आप यह भी लिख के आएगे इसके बाद आप वह स्टेप्स लिखेंगे जिसके थू हम किसी भी पैरलल सैट प्लेंड के मिलर इंडीजिस फाइंड कर सकते हैं अब वह स्टेप्स वन बै बै इस भी पॉइंट या एक्टम को और इजन माल लेना है और वहां से आपको तीन एक्सिस कंस्ट्रक्ट करनी है एक्स वाई एंड जेट उस पहले हम यह लिख लेते हैं सूजेंट्स टेक टेक अपॉइंट और आटम एक्सिस के अलोग जो पर्मिट्टिव फर्डामेंट ट्रॉइंट्स वेक्टर होता है वह होता एक तो यह हो गया हम आगे टू एक्सिस में जो फंडामेंट ट्रॉइंट्स एक्सिस के उपर क्या-क्या इंट्रसेट बन रहे हैं और इंट्रसेट से कोडिनेट फाइंड आउट करेंगे इस्पोस एक प्लेन है जो की एक्स एक्सिस में इंट्रसेट बना रहा है 3a y एक्सिस में इट्रसेट बना रहा है 2b और Z-axis में इसका intercept है 2C तो आपको जोइन कर देंगे तो आपको एक plane मिलेगा जिसके intercepts होंगे 3A, 2B and 2C उसके वाद आप यहां लिखेंगे find the intercepts of the plane along 3-axis along the 3 coordinate axis एक्स एक्सिस के अलॉंग किदना है जड़के नीचे एक्स वाला लिखेंगे और जड़के नीचे लिखेंगे जड़ वाला तो इसके बाद हम करेंगे स्टेप टू करने के पाद अब को सुनी क्या करना आपको यह काम करना है आपने जो इंटरसेप्स निकालने हैं किसी एक पर्टिक्रल प्लेन के एक्स वाई जैडेक्स के अलॉंग उन इंटरसेप्स को मुल्टिपल्स ऑफ ए बीसी की फॉर्म में लिखना है एक्सप्रेस कि दा इंटरसेप्स इस मुल्टिपल्स ऑफ ए विए और सी हुआ अगरेख़ ती यह पींड यह आपको से लिए आप कुछ भी ले सकते हैं या पर थरी बी सकते यहां पर आप फॉर्ष सकते हैं कुछ भी ले को ले सकते हैं और उसके million indices find out कर सकते हैं यह choice आपकी रहेगी तो स्टेकिंड स्टेप यह है कि express the intercepts as multiples of ABC स्टेप में हम यहां तक कर चुके है step two कर चुके है third step में हमने क्या करना है टेक रैसी प्रोकल्स ऑफ इंटरसेप्स थर्ड सेप बहुत ही सिंपल है second step में आपने जो numbers find out कि रहे त्री टू टू इंका रैसी प्रोकल ले ले जिए तो यह स्टेप three अब बच्चे में आपर step four अब वह देखते हैं उसमें हमने क्या करना है तो स्टेप four में हम क्या करेंगे reduce रेसी प्रोकल ऑफ इंटरसेप्स इंटू स्मालेस्ट सेट ऑफ इंटेजर्स इन न सेम रेशो बाइं मल्टिप्लाइंग विद्धियर एल्सेंग अब इस्टूरेंट्स पर इंट्रस्ट्स आये वह फ्रेक्शन की फॉर्म में है इनको आपने स्मॉलेस्ट अफ इंटेजर्स में करना है तो उस्ट वह कैसे करेंगे पहले आप इन जो डिनोमेनटर में नम्बर लिखें थ्री टू टू इनका लिखें एक इंट्री टू टू इंका अगया उप्स्ट्स रिकांग और यहां पर लिख लिखेंगे यहां इंट्ट्स को सब्सक्राइब किर दीजिए अब है वी मिन था स्पेस रखेंगे आप दियां रखेंगे लास्ट में आपको तीन नमर मिलेंगे नास्ट स्टेप जो है एक और स्टेप हैन्ट के इन्दर उसको आपको मिलर find out हो जाते हैं आपके तो आपके basically find out करने के चार step नहीं है five steps है five step में आप in integers को smallest set of integers को आप parenthesis में close कर देंगे तो बढ़ते हैं last step means step number five की तरफ step five में क्या लिखेंगे and close the smallest set of integers in the parenthesis and we will get Miller indices so Miller indices are two three three यह बाइद आप इनकी बीच में नहीं देंगे और nine की बीच में आप कॉमा लगाएंगे तो आपको तीन नंबर मिलता है जो step four में है two three three आप उनको एक सिंपल प्रेकर के अंदर कर दो तो यह है मिलर इंडिसे इस पर्टेकुलर प्लें के जिस्ते हमने मिलर इंडिस फाइंड आट करने की कोशिश की पांच steps के अंदर इस तरह से मिलर इंडिसे को फाइंड आप कर सकते हैं नेक्स सब्सक्राइब पढ़ेंगे इंपॉर्टर इंपॉर्टर इंडिसे के बेसे के लिए ते तीन मेंन फीचर होते हैं सुदें माली जी यह आप एक क्रिस्चल प्लें है और इसके मिलर इंडिसी आपने निकाले थे तू त्री ट्री एक्टेशन होती है वह है वह करते हैं एच के ल तो एच के ल स्मॉल अटरस में लिए आप इंडिसे में गाप नहीं होगा कॉमा लिए नहीं होगा और प्लेंटेस केंदा जुरूर और क्लोज करेंगे तो मारा पहला मिलर इंडिसी एच्छा टू के है थ्री और एल है ठी तो सुदेंट्स एक प्लेंड है जिसके मिलर इंडिसी निकाले थे अब इसके प्रपेंडिकुलर आपको एक डिरेक्शन दिखानी है इसके प्रपेंडिकुलर एक लाइन है तो उस लाइन को आप कैसे रिप्रजेंट करेंगे तो सुदेंट्स अगर कोई भी आपका मिलर इंडिसी है किसी प्लेंगा तो आपको कोई प्रपेंडिकुलर डिरेक्शन दिखानी है इस प्लेंड के तो आप सिंप्ली क्या के परपेंडिकुलर होगी तो पहला आपका फीचर क्या होगा मिले निदी सिस्टा इन क्यूबिक क्रिस्टल इस दिरेक्शन परपेंडिकुलर तो एच की एल प्लें इस रिप्रेजेंटिर भाई इस प्लेंड के परपेंडिकुलर होगी तो मानीजिये इसको यह जो मारम मिला है इस एच के एल इस लाइन परपेंडिकुलर टू क्लेंड एच के एल तो यह है पहला इंपॉर्टन्ट इस लिएयर इस का तो बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टन्ट फिचर ऑम की तरफ तुर वन सेकेंड फीचर क्या है कि अगर आपके जो हैं आगर सिंगल डिट में आते हैं जैसे अब लाइंगे वह पूद्री स्वाइए नहीं जो एच की वैल्यू आती है वह टैन अगती है कि की वैल्यू फाई वाती है ऐलके वैली अगी एक फिफ्टीन हाती है तो उनके बीच में आप कॉमास लगाने ज़रूरी रहेंगे तो रहेंगे साकिन्ड इंपोर्डेट्ट फिचर क सिंगल डिजिट को आप सिंपल परंथिस में विदाउट कॉमा विदाउट स्पेसिंग आप इनको लिखेंगे बट अगर टू डिजिस वाले आते हैं तो आप कैसे लिखेंगे आये वो देखते हैं बट वैं मिलियर इंडिस ऑफ आप प्लेंड आफ डबल डिज्ट होते हैं क्रिस्चल लैंति के अंदर कईयों के दो मिलियर इंडिस निकलें को डबल डिज्ट में भी आसकते हैं डबल डिजिट इस रहाओ सेपलेटल बाई कॉमस तो आप वामेज रूड लगाएंगे तो माली जै यह जो पने एक्जामपल लिया था माली जै को एक प्लेन है उसके मिलें नीचे टैन फाइफ फिटीन आ रहे हैं तो उनको प्यासे लिखेंगे तो यह सुद्ट इंपोर्टन फेचर बढ़ते हैं लास्ट इंपोर्टन फेच प्याया है मिलें इंडिस लिख रहा हूं और आपसे एक बात पूछूँगा टू सिक्स और कॉमर लागर लिए लाता हूं 133 अब आशनक क्या यह दोनों प्लेन को सेंब प्लेन को रिपर्जैन कर रहे हैं 262 श्जाय present कर रहे हैं 233 अब देखिए बोन का ट्वाइस 2 ट्वाइस गौक ट्वाइस 6 तो सुदेंट्स क्या यह दोनों मिलें गिसी दो लिदुशर के मैं यह से बापस मुल्टीपर होते हैं वह सेंब करते हैं मींस तू सिक्सिक्स फैमिली और पैरल सेट प्लेंस होंगी वह सेम होंगी तो स्थुदेंट यह चीज आप ध्यार रखेंगे तो आप इसमें क्या लिखेंगे थर्ट कोईंट के अंदर यहां पर तू का मल्टीबल था वहां एक्जाम में लिखके आएंगे 266 आप कुछ और भी ले सकते हैं पर एक उसरे मुल्टीपल लिजिए गा मिले इंडिस में रिप्रेजेंट्स कि दसेंग तो जमने वा कोशन आएगा मिले निस का मिले निस क्या होते हैं कैसे फाइंड करते हैं तो चारे छे नमर के आएगा तो आपको तीन फीचेश वी साथ में को आपको आड़ करने पड़ेंगे था मेले इंडिसी दो इसकी इंपॉर्ट